अब नेक्स्ट जो राइटी जाते हैं ये बरास की बनी हुई है ये मिट्टी के हैं ये देखो मिट्टी के ये ऐसा खिलोने बच्चों के है या वो है अपना ये जो है ना उसको शोकिस में दिवाच सकता है अच्छा पूजा के लिए आइटिंग बेस्ट आइटम है ये तो आप भोग के लिए पूजा के लिए बच्चों को अगर देने हो फिलोने के मिट्टी के बने हुए उपर कलर फूल आप देखें गोल्ड मैटल कलर किया हुआ है और साथ सच छोटे-छोटे आपको ये कप्स मिल जाएंगे ऐजब कटिंग जो मुंबई की बोली जाती है मिल जाएंगे या आप घर में फूलड भी यूज करें डेले इसमें यह भी मिट्टी के ही बने होएं यह देखो जी मिट्टी का कप यह किस रेंज क्या है यह चेपीच दोसोर पेगा तो यह ऑल अवर और वार्इटी जो है मिट्टी की ही वैसे बनी होई है ठीक अर सबसे कर अब धर वीस चीज वाला है 200 1 2 800 और ये जो मैं देख रहा हूं पोड़ तो यह सट है या एक-छार सुवाला है दो सब्सक्राइब क्सफाने करेंगे का फहले जमाने में हम देखे तो मिट्टी के बरतनों में खाना पनाया जाता था और उस खाने का टेस्ट ही अलग होता है जो मिट्टी के बर्तनों में बनाया जाता है तो आज द्वारा भारत में परचलन शुरू हो चुका है मिट्टी के बर्तनों का तो यहां पर यह पोट अच्छे लग रहे हैं यह आप यह जो यूज करते हैं यह गैस के ऊपर तो चार किलो वाला क्या रेट है चार किलो वाला साड़े 600 रुपेका है आप कितने बज़े से कितने बज़े तक यहां होते हैं तो यह जो पॉर्टरी की आइटम्स है यह खुद बनाते हैं आप यहां सवराज से लाते हैं और यहां सेल करते हैं ठीक है तो आप एक बार जब कि दमन आप कहीं भी घूमने जाते हैं वहां की यादगेरी की तौर पे घर का समान लगे जाएंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा कि आप घूमने गए थे दमन गूमने गए तो यहां से आप वेटी और यह दिया यह देखो दिया जिससे आपका बुझे गानी क्योंकि चा प्लड़ हो गए मिट्टी की बनी आइड़न तो ऐसे ही बजार में में आपको वराइटी दिखाता रहूंगा जुड़े रही है मेर साथ तो चलिए अगले देखते कि आगे क्या वराइटी इना पर मिल रही है तो डायमेंड के होल सेल मार्केट और सूरत में आपको लेके चलते हैं बापा सीता राम डायमेंड यह फिर्निशिंग शॉप है और यहां पर कितना सस्ता आपको डायमेंड मिलेगा और कहीं नहीं है